हेलो दोस्तों, आपका YOGESH ACADEMY में स्वागत है। आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं bharati vidyapeeth college of engineering, जो कि navi mumbai में है। आपको इस वीडियो में इस कॉलेज से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, लाइक लास्ट ईयर का cutoff क्या गया था, placement के बारे में, हॉस्टल फैसिलिटीज़ के बारे में, फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिल जाएगी। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट 1990 में हुआ था, तो लगभग आज से कॉलेज 30-31 साल पुराना कॉलेज है। अब इंस्टीट्यूट नेम की बात करें तो कॉलेज का पूरा नाम bharati vidyapeeth college of engineering navi mumbai है। अब कॉलेज के लोकेशन की बात करें तो college sector 7 CBD Belapur navi mumbai four lakhs four lakh six hundred fourteen में है। अब कॉलेज के स्टेटस की बात करें तो college unaided non autonomous college है, जो कि approved by A I C T new Delhi से, recognise by government of Maharashtra से and affiliated by Mumbai university से। इन महाराष्ट्र गवर्नमेंट से इस कॉलेज को ए ग्रेड भी मिला हुआ है। अगर आपको इस कॉलेज से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस कॉलेज की वेबसाइट पे भी जा सकते हो, जो कि यहाँ दी गई है W W dot B V C O E E N M dot education dot in. अब नियरेस्ट एयरपोर्ट की बात करें तो कॉलेज से नियरेस्ट एयरपोर्ट मुंबई एयरपोर्ट है, जो कि 30 किलोमीटर की दूरी पे। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन खारघर है, खारघर रेलवे स्टेशन जो कि 500 मीटर की दूरी पे। Nearest bus stand Bharati Vidyapeeth है, जो कि 200 मीटर की दूरी पे। अब कॉलेज के डी टी ए कोड की बात करें तो कॉलेज का D T A code 3189 है। अब कोर्सेज़ की बात करें तो कॉलेज हमें बी ई और एम ई की डिग्री प्रोवाइड करता है। बी ई मतलब बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग और एम ई मतलब मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग। तो बी ई में हमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 60 सीटें हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिल जाता है, इसमें 60 सीटें हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन मिल जाता है, जिसमें 120 सीटें हैं। केमिकल इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 60 सीटें हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 60 सीटें हैं। एंड लास्ट में आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 120 सीटें हैं। तो टोटल हमें यहाँ पे बी में 480 सीटें मिल जाती हैं। अब एम ई की बात करें तो एम ई में हमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 18 सीटें हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिल जाता है प्रोडक्शन डिजाइन में, प्रोडक्ट डिजाइन में, जिसमें 18 सीटें हैं। तो टोटल एम ई में हमें यहाँ पे 36 सीटें मिल जाती हैं। इस कॉलेज में एडमिशन के लिए हमें एम एस सी सी टी और जे ई मेंस का एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है, जब भी हम इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। तो हमें यहाँ पे लास्ट ईयर का cutoff दिया हुआ है 2020 का। तो हम सभी ब्रांच का कैटेगरी वाइज cutoff देख लेते हैं। तो पहले हम कंप्यूटर डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन का cutoff 90.36 परसेंटाइल गया था, ओबीसी का 89.42 परसेंटाइल गया था, एससी का 84.78 परसेंटाइल गया था, एसटी का 60.38 परसेंटाइल गया था, ईडब्ल्यूएस का 89.39 परसेंटाइल गया था, टीएफडब्ल्यूएस का 93.53 परसेंटाइल गया था, एंड जेई मेंस का 89.95 परसेंटाइल गया था। अब आईटी डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन का cutoff 87.05 परसेंटाइल गया था, ओबीसी का 83.85 परसेंटाइल गया था, एससी का 77.98 परसेंटाइल गया था, एसटी का 31.40 परसेंटाइल गया था, ईडब्ल्यूएस का 84.24 परसेंटाइल गया था, टीएफडब्ल्यूएस का 89.96 परसेंटाइल गया था, जेई मेंस का 83.95 परसेंटाइल गया था।
अब E S T C department की बात करें तो ओपन का cutoff fifty five point eight two percentile गया था, ओ बी सी का fourteen point sixteen percentile गया था, एस सी का twenty two point three eight percentile गया था, एस टी का twenty nine point nine three percentile गया था, ई डब्ल्यू एस का fifty point four zero four two percentile गया था, टी एफ डब्ल्यू एस का eighty three point four five percentile गया था और जे ई मेंस का twenty nine point zero zero percentile गया था। अब इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करें तो ओपन का cutoff forty one point seven four percentile गया था, O B C, S C, S T तीनों की सीट वैकेंट थी। ई डब्ल्यू एस का cutoff forty three point zero five percentile गया था, टी एफ डब्ल्यू एस का seventy point nine six percentile गया था और जे ई मेंस की सीट वैकेंट थी। अब केमिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो ओपन का cutoff eighty point thirty seven percentile गया था, ओ बी सी का seventy two point six six percentile गया था, एस सी का seventy point five seven percentile गया था, एस टी का seventy two point six six percentile गया था, ई डब्ल्यू एस का thirty two point eight six percentile गया था, टी एफ डब्ल्यू एस का eighty five point six eight percentile गया था और जे ई मेंस का seventy two point two six percentile गया था। अब मैकेनिकल डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन का cutoff thirty point two one percentile गया था, ओ बी सी का nineteen point seven zero percentile गया था, एस सी एस टी का थ्री पॉइंट एस सी का three point seven three percentile गया था, एस टी का three point three six percentile गया था, ई डब्ल्यू एस का seventy point two eight percentile गया था, टी एफ डब्ल्यू एस का eighty one point six four percentile गया था एंड जे ई मेंस का eighty five point six eight percentile गया था। और आपको इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए सी एस आई टी में तो आपको लगभग नाइन्टी के आसपास परसेंटाइल लगेंगे जब भी आपका इस कॉलेज में एडमिशन हो पाएगा। मैकेनिकल डिपार्टमेंट में तो आप देख रहे हो कितना कम परसेंटाइल है, ओपन के लिए तीस परसेंटाइल बहुत कम है। और इंस्ट्रूमेंटेशन में तो सब सीट वैकेंट है, मतलब लगता है placement अच्छा नहीं होता इसलिए सब सीट खाली है यहाँ पे। और बाकी ई एक्स टी सी और केमिकल का भी कट ऑफ कमी है। अब हम कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं। तो हमें यहाँ पे फर्स्ट ईयर बी की फ़ीस दी हुई है। तो कॉलेज की जो ट्यूशन फ़ीस है वो ninety one thousand three hundred ninety one rupees है, development fees eleven thousand six hundred nine rupees है, university and other fees sixteen thousand two hundred five rupees है। तो टोटल फीस यहाँ पे आपको one lakh seven thousand five hundred ninety six rupees है। अब हम सभी कैटेगरी के हिसाब से देख लेते हैं फ़ीस। तो ओपन की fees one lakh seven thousand five hundred ninety six rupees है। अब रिजर्व कैटेगरी की बात करें तो एस सी एस टी की फ़ीस यहाँ पे sixteen thousand two hundred five rupees है। V J N T, S B C, T F W S की fees same sixteen thousand two hundred five rupees है। E B C, O B C, E W S, S E B S, E B C की भी sixty one thousand nine hundred one rupees है। अब जम्मू कश्मीर वाले लोग के लिए भी यहाँ पे twenty seven thousand two hundred fifty rupees है। अब इस कॉलेज के हॉस्टल के बारे में भी देख लेते हैं। तो हमें इस कॉलेज में गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए हॉस्टल मिल जाता है। तो अब रूम्स की बात करें तो बॉयज़ हॉस्टल के लिए थ्री सीटर है, गर्ल्स के लिए single seater, two seater, three seater तीनों है। अब एडमिशन फ़ीस देखें तो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। अब हॉस्टल फ़ीस की बात करें तो बॉयज़ हॉस्टल की फ़ीस फोर्टी थाउजेंड है। अभी गर्ल्स हॉस्टल की बात करें तो यहाँ पे जो हॉस्टल फ़ीस है जो वन सिंगल सीटर के लिए नाइन्टी थाउजेंड दिया हुआ है, टू सीटर के लिए सेवेंटी फाइव थाउजेंड दिया हुआ है, थ्री सीटर के लिए फोर्टी थाउजेंड दिया हुआ है। और जो हॉस्टल का डिपॉजिट है वो सबके लिए सेम है फाइव थाउजेंड रुपीज़। और जो मेस चार्ज है thirty seven thousand five hundred rupees सभी के लिए सेम है, गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए।
तो टोटल बॉयज़ हॉस्टल की फ़ीस एटी थ्री थाउज़ेंड है और गर्ल्स हॉस्टल में जिसका सिंगल सीटर है उनके लिए one one lakh thirty three thousand है, टू सीटर के लिए वन लैख एटीन थाउज़ेंड है और थ्री सीटर के लिए एटी थ्री थाउज़ेंड है। अब मेन आता है placement एंड पैकेज। तो कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज ट्वेल्व लैक्स गया था और average package three point two lakhs था। तो हम यहाँ पे हम सभी अकेडमिक ईयर के हिसाब से सभी ब्रांच का placement देख लेते हैं कितने बच्चों का placement हुआ। तो 2020-21 की बात करें तो केमिकल में 32 बच्चों का placement हुआ था, कंप्यूटर में 52 बच्चों का हुआ था, ई में 58 बच्चों का हुआ था, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 44 बच्चों का हुआ था, इंस्ट्रूमेंटेशन में 52 बच्चों का placement हुआ था, मैकेनिकल में 37 बच्चों का placement हुआ था। तो 2020-21 में टोटल 275 बच्चों का placement हुआ था। तो 2019-20 की बात करें तो केमिकल में 45 बच्चों का placement हुआ था, केमिकल में 45 बच्चों का हुआ था, कंप्यूटर में 44 बच्चों का placement हुआ था, ई में 46 बच्चों का placement हुआ था, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 35 बच्चों का placement हुआ था, इंस्ट्रूमेंटेशन में 30 बच्चों का placement हुआ था और मैकेनिकल में 40 बच्चों का placement हुआ था। तो टोटल 2019-20 में 240 बच्चों का placement हुआ था। और 2018-19 की बात करें तो केमिकल डिपार्टमेंट में टोटल 28 बच्चों का placement हुआ था, कंप्यूटर में 41 बच्चों का placement हुआ था, ई में 58 बच्चों का placement हुआ था, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 27 बच्चों का हुआ था, इंस्ट्रूमेंटेशन में 32 बच्चों का placement हुआ था और मैकेनिकल डिपार्टमेंट में 33 बच्चों का placement हुआ था। तो टोटल 2018-19 में 219 बच्चों का placement हुआ था। और 2017-18 की बात करें तो केमिकल में 24 बच्चों का placement हुआ था, कंप्यूटर डिपार्टमेंट 28 बच्चों का placement हुआ था, ई में 60 बच्चों का placement हुआ था, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 32 बच्चों का placement हुआ था, इंस्ट्रूमेंटेशन में 32 बच्चों का placement हुआ था और मैकेनिकल में 46 बच्चों का placement हुआ था। टोटल 17-18 में 222 बच्चों का placement हुआ था। तो ओवरऑल देखें तो एक एवरेज कॉलेज है। इस कॉलेज को आप अपनी कॉलेज की लिस्ट में ऐड कर सकते हो। इस कॉलेज में cutoff भी लेवल cutoff भी मीडियम है और यहाँ पे placement भी एवरेज ही है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त लोगों के साथ शेयर करें। नेक्स्ट कौन से कॉलेज का review चाहिए प्लीज़ कमेंट करके बताइए। Thanks for watching.